दस्वी फेल यूको ने खुद को प्रोफेशर बता कर भारत समेद 20 देसों के PST स्टुडेंट से कारोडो रूपे ठग ले वही मसूरी पुलिस ने मुख्विर की सूचना के बाद तीन आरूपियों को डासना के शक्ती नगर से गिरफतार किया है पुलिस ने इनके पास से दो लैपटोप 11 एटियम और पासबुक वा अन्य सामान बरामत किये हैं गिरोहों के अन्य साथियों की तलाश की जा रही है थाना परभारी नरेश सिंग के मुताबिक सूचना मिली थी कि डासना के शक्ती नगर के पास एक कमरे में कुछ युवक अपने घर से कम्प्यूटर के माधिम से कुछ गलत काम कर रहे हैं इसके बाद टीम ने देर रात मौके पर जाकर छापे मारी की वहां कैमरे में पुनीत कुमार, चंदरशेखर और परवेजनाब के तीन युवक मिले ये तीनों डासना के ही रहने वाले हैं इनसे पूष्टाच की गई तो पता चला कि ये लोग यहां से बैट कर अमेरिका, औस्टेलिया, नार्वे, इंग्लेंड, जर्मनी, फ्रांस, मलेसिया, पाकिस्तान समेत कई अन्य देसों के पेश्टी इस्टुडेंट को उनके शोध इंटरनेशनल जनरल में छपवाने का जहांशा दे कर ठकते थे, छात्रों को जहांशा देने के लिए इन्होंने एक वेबसाइट बना रखी थी, इसी के माध्यम सी इस्टुडेंट इनसे संपर्क करते थी, उन्होंने बताया कि अकेले पुनीत की दो पास्पुक में 350 टांजक्सन बीडेसों से हुई है, गैंक अभी तक हजारों लोगों से 2 करोण रुपे से अधिक की ठगी कर चुका है, बार बार अपनी कौलिफिकेशन को बदलता रहता है, थाना प्रभारी नरेज सिंग के अनुसार पूछताश में आरोपियों ने बताया कि ये लोग समय समय पर नई वेबसाइट बना कर यार करते थे, पुनीत के पास कम्प्यूटर की अच्छी जानकारी है, पुनीत ने बताया कि वो और उनके साथ ही दस्वी फेल है, उसने दस्वी का फॉर्म भी भर रखा है, उसने बताया कि कम्प्यूटर की अच्छी जानकारी होने के कारण वो पूर्व में एक जरनल के आफिस में काम कर चुका है, वहां उसने काफी कुछ सीखा था, इसके बाद उसने नौकरी छोड़ी और अपने साथियों के साथ मिलकर फरजी जनरल वेफसाइट बना कर ठागी का काम शुरू करने लगा, वेफसाइट बना कर वो खुद को कभी MBA कभी MD तो कभी PhD की केमेश्ट के जालसाजी के शिकार हो रहे थे, शंबो दयाल दिग्री कॉलिज के पूर्बू प्रिंस्पाल डॉक्टर वी एस गोयल का कहना है, PhD के वक्त शोद का इंटरनेशनल जोनल में प्रकाशिस्त होना बड़ी बात है, आप देख रहे थे ददस्तक 24 की रिपोर्ट, शुक्रिया तो